अपनी सुंदरता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
पीपल का पेड़ हिंदू धर्म में सबसे अहम माना जाता है। इसीलिए तो पीपल के पेड़ की पूजा भी होती है। कहा जाता है जिस तरह से देवताओं में अनेकों गुण होते हैं, उसी तरह से पीपल के पेड़ में भी कई स्वास्थ्यवर्धक गुण होते हैं। इस वृक्ष के पत्तों, शाखाओं और जड़ों में तेज गति से कार्य करने की शक्ति होती है। इसी तरह ये पेड़ हमारे शरीर को कई बीमारियों से बचाने का कार्य भी करता है। धरती पर पाए जाने वाले सभी पेड़ों में से पीपल का पेड़ ऑक्सीजन को शुद्ध करने वाला और सबसे अहम वृक्ष होता है। ये एक ऐसा पेड़ है जो कि 24 घंटे हमें ऑक्सीजन देता है। इसके पेड़ के नीचे रहने वाले लोग बुद्धिमान, निरोगी और अधिक उम्र वाले होते हैं। ये वही वृक्ष है जिसके नीचे गौतम बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति की थी। अब हम बात करते हैं एक पत्ती, पीपल की एक पत्ती शुगर को कैसे खत्म कर सकती है। इसके लिए आपको एक पीपल की पत्ती लेनी है, एक अमरूद की पत्ती और एक आम की पत्ती। इन तीनों चीज़ों को लेकर एक पेस्ट बना लेना है, फिर इसे सुबह चबा लें। ये पेस्ट आपके शरीर में रक्त शर्करा के स्तर को कम करके और मधुमेह में बहुत प्रभावी है। अगर इस पेस्ट को आप डेली लेते हैं तो आप बहुत जल्दी शुगर की बीमारी, डायबिटीज़ की बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। डायबिटीज़ के साथ साथ पीपल का प्रयोग और भी कई बीमारियों के लिए किया जाता है, जैसे कि पेट की समस्याओं के लिए। अगर आपको पेट से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो इसके लिए पीपल के ताज़े पत्तों को कूटकर इसका रस निकाल लीजिए। इस रस को सुबह शाम पीने से आपकी पेट संबंधी प्रॉब्लम्स सही हो जाएंगी। पीपल का चूर्ण बनाकर खांसी जुकाम से भी आप राहत पा सकते हैं। पीपल के पत्तों का यूज़ करके दिल के रोगों से भी आप काफ़ी हद तक राहत पा सकते हैं। आंखों के दर्द से निजात पाने के लिए पीपल का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए पीपल के पत्तों से जो दूध निकलता है उसे आंखों पर लगा लें, इससे आंखों का दर्द ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.